चलिए आज हम मेथी की भाजी तो बनाते ही हैं, लेकिन उनके डंठल का यूज़ करके हम पूड़ियाँ बनाएँगे जो आज से पहले आपने कभी नहीं बनाई होगी और आप डंठल कभी फेंकोगे भी नहीं। तो यहाँ मूली की भाजी लेना है, डंठल अलग निकालना है, उसकी जड़ को अलग कर लेना है और पत्तों को अलग निकाल लेना है। जैसे मैंने एक किलो मेथी की भाजी ली है, इसमें से सिर्फ पत्ते पत्ते अलग करना है और डंठल को इस तरीके से अलग करके निकाल लेंगे। इन सभी को आपको धुलना है बाद में, बस हमें जड़ का प्रयोग नहीं करना है। यहाँ जड़ आप लेके फिर से गमलों में लगा के ना मेथी उगा सकते हो, बट उसका यूज़ नहीं करेंगे। हाँ, उसको हम छोड़ देंगे, बख्श देंगे थोड़ा सा। बहुत टेस्टी पूड़ियाँ बन के तैयार होंगी, एकदम मुलायम, बिल्कुल आप नहीं सोच सकते कि डंठल से इतनी सॉफ्ट पूड़ियाँ कैसे बन के तैयार हो गई हैं और झटपट से बन जाती हैं, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती। तो इस तरीके से सबसे पहले पत्तों को अलग कर लेना है और डंठल को अलग निकाल लेना है और जड़ को अलग रख देना है। इस तरीके से हम डंठल अलग, पत्ते अलग और जड़ अलग, तीनों चीज़ों को अलग अलग करके जड़ को फेंक देना है और इसको मेथी को अच्छे से धुल लेना, फिर काटना है और डंठल को हमें काटना नहीं है, कुछ भी नहीं करना। अभी मैं बताऊंगी आपको। ये पत्तों को अच्छे से धुल लिया, एक बोल लेना, उसमें आपको डंठल को डाल देना है और इसमें पानी डाल देना, ढक देना पानी से। जैसे एक गिलास पानी आराम से इसमें आ जाएगा, पानी में डूब जाना चाहिए, मतलब मेथी के जो डंठल हैं उनको। थोड़े थोड़े पत्ते गिर गए हैं तो ऐसा मत बोलना, कुछ थोड़े एक्स्ट्रा पत्ते थे तो मैंने डाल दिए थे। फिर इनको गैस पर चढ़ा के पाँच मिनट के लिए बॉईल कर लेना है, मीडियम टू हाई फ्लेम करके। उसके बाद एक हम मसाला तैयार करते हैं दोनों के लिए, जो मेन टेस्ट देगा और बहुत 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 अच्छा बनेगा, मतलब दोनों ही चीज़ें एकदम सेटिस्फाई कर देंगी आपके मन को। तो यहाँ धनिया पत्ता एक कटोरी लिया है, सात से आठ कलियाँ लहसुन की ली है मैंने, आधा इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च लेना है। थोड़ा सा पानी यहाँ पर डाल देना और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है ग्राइंडर से। पानी थोड़ा थोड़ा सा डाल देना, ज़्यादा पानी यूज़ नहीं करना है, नहीं तो वो क्या है गीला हो जाएगा। सब्जी में तो चल जाएगा बट पूड़ियाँ क्या है गीली नहीं बनाना है, पूड़ी के लिए आटा टाइट गूंदना पड़ेगा। अब सबसे पहले हम एक मेथी को ना काट के रख लेंगे एक प्लेट में, प्लेटर या चॉपर की हेल्प से। इस तरीके से आपको पकड़ना है इसको और बीच से पहले एक कट लगा देना है। अगर आपके पास हंसिया है ना तो आप बहुत अच्छे से काट लोगे, नहीं तो चाकू है तो चाकू की हेल्प से भी बहुत अच्छे से कट कर सकते हो। और ये भाजी मुझे इतनी ज़्यादा पसंद है, मैं ना ऐसी सूखी कच्ची खा जाती हूँ, इतनी टेस्टी लगती है मुझे, फ़ायदा भी बहुत करती है। मेथी की भाजी सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है सारी भाजियों में। इस तरीके से हमें कट करते जाना है। हंसिया रहेगा तो बहुत ही बेस्ट रहेगा, चाकू से उतने अच्छे से बनता नहीं, वैसे मुझसे उतने अच्छे से बनता नहीं है, मेरी मम्मी हमेशा अच्छे से काट के देती थी मुझे, देती हैं मतलब। फिर कढ़ाई को करना है गरम, सरसों का तेल डालना है, गरम करना है और उसमें एक चुटकी हींग डालनी है। सरसों का तेल जब अच्छा कड़क जाए उसके बाद ही हींग डालना। आधा चम्मच जीरा अगर आपको पसंद है, पूरे तरीके से ऑप्शनल है। फिर अदरक लहसुन हरी मिर्च हरी धनिया का इस तरीके का बना हुआ पेस्ट डालना है, थोड़ा सा सूखा सूखा टाइप से। और पहले ये मसाला अच्छे से भून लेना है। चाहो तो थोड़ा सा पानी यहाँ ऐड कर सकते हो और आधा पेस्ट हम बचा लेंगे पूड़ियों के लिए।
अभी आप देखते जाना दोनों चीज़ें एकदम परफेक्ट बन के तैयार होंगी, इतनी ज़्यादा टेस्टी कि मैं क्या बताऊँ। फिर यहाँ प्याज डालना है, एक बारीक कटा हुआ छोटे साइज़ का, अगर पसंद है तो आप डाल देना, अदरवाइज़ सिर्फ अदरक लहसुन हरी मिर्च हरी धनिया का पेस्ट बस डाल के बनाओगे ना तो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगी ये भाजी। वैसे मेथी की भाजी में उतने मसाले की ज़रूरत पड़ती नहीं है, बट मुझे मसालेदार पसंद है तो मैं डाल देती हूँ। एक आलू डालना है थोड़ा सा मोटा काट के। आलू को मसालों के साथ पहले हम अच्छे से भून लेंगे। मसाले में अच्छे से चला देना है और इसको पका लेना है, क्योंकि मेथी की भाजी को पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। फिर एक चुटकी डालना है धनिया पाउडर, एक चुटकी हल्दी पाउडर, एक चुटकी गरम मसाला और एक चुटकी ही लाल मिर्च। थोड़ा थोड़ा सा डाला है मैंने, ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत पड़ती नहीं है मेथी की भाजी में, वो ऐसे ही बहुत टेस्टी बन के तैयार होती है। मसाले डाल के अच्छे से मसालों में आलू प्याज पूरे मसाले को अच्छे से भून लेना है। चाहो तो थोड़ा सा ढक के रख देना, क्योंकि मेथी की भाजी को हम ढक के नहीं रखेंगे। मुझे किसी ने कमेंट करके बताया था कि मेथी की भाजी ढक के रख के पकाने से ना वो कड़वापन हटता नहीं है उसका, इसीलिए ढकना नहीं है। हम आलू अच्छे से पका लेंगे और यहाँ भाजी के जो डंठल निकाल के रखे थे उनको देख लेंगे, ये अच्छे से पक गए हैं, एकदम ट्रांसपेरेंट टाइप से होने लगेंगे। हाथ से ऐसे मैश करोगे ना तो मैश हो जाएँगे। फिर इसको हम साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। तब तक हम अपने आलूओं को देख लेते हैं जो कि पक के तैयार हो गए हैं। मसाला भी बहुत अच्छे से भुन गया है, खुशबू इतनी अच्छी आ रही थी कि मैं क्या बताऊँ। इसके साथ आप रोटी खाओगे बहुत अच्छी लगेगी। ये हरा भरा आलू रहता है ना, वो ऐसे ही बनता है, हरा भरा आलू बोलते उसको। मसाले वगैरह डाल के, ऐसे हरे हरे मसाले डाल के बनाते हैं। फिर यहाँ हमने मेथी की भाजी जो काट के धुल के रखी थी उसको यहाँ पर हम डाल देंगे। टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देना है, आधा चम्मच नमक आ गया था। अच्छे से पका लेना है सभी को, कंटिन्यूअसली चलाते जाएंगे। मेथी की भाजी बनाना सच में बहुत इजी होता है, जल्दी पक जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको बनाने में। ये देखिए, अब इसको हम थोड़ी देर के लिए गैस पर चढ़े रहने देंगे स्लो फ्लेम पर। ये हमने जो अदरक लहसुन हरी मिर्च हरी धनिया का पेस्ट बनाया था, एक चम्मच मैंने भाजी में डाला था और एक चम्मच यहाँ पूड़ियों के लिए यूज़ करेंगे। ये जो डंठल उबाल के रखे थे, इनके पानी को आपको एक कटोरी में निकाल देना है और डंठल को ठंडा करके ग्राइंडर में डाल देना है और ग्राइंड कर लेंगे उसको। भाजी देख लेते हैं, भाजी हमारी एकदम पक के तैयार हो गई है, बहुत टेस्टी बन के तैयार हुई थी। इसके साथ आप चावल खाओ, रोटी, पूड़ी, पराठा, सारा कुछ बहुत अच्छा लगेगा। और भाजी बच जाती है ना मेरे घर में, वैसे तो बचती नहीं है लेकिन बच जाती है तो फिर मैं इसकी पूड़ियाँ बना लेती हूँ। ये देखिए, ये डंठल को इस तरीके से आपको पीस लेना है, एकदम महीन पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा इस तरीके का। फिर आपको एक बोल लेना है और उसमें दो कटोरी आटा डालना है गेहूं का।
उसके बाद जो हमने पेस्ट बनाया था मेथी के डंठल का, वो इसमें डाल देंगे। अब जो हमें पानी डालना है वो मेथी का उबला हुआ ही पानी डालना है हमें। एक्स्ट्रा पानी नहीं डालना है, ऐसे नॉर्मल वाला पानी नहीं डालना। फिर थोड़े थोड़े से बेसिक मसाले डालना, टेस्ट के हिसाब से नमक डालना। आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ा थोड़ा सा मतलब मसाला डालना है सब कुछ, और एक चम्मच मोइन के लिए ऑयल डाल देंगे। और हाँ, साथ में मैंने सौंफ भी डाली है थोड़ी सी। इन सभी को अच्छे से मिक्स करके और आटे को टाइट सा गूंद लेंगे, जैसे हम पूड़ियों के लिए बनाते ना, वैसी तरीके से। और पानी डालना है तो या तो ग्राइंडर में पानी करके डालना है या तो जो मेथी भाजी का बचा होगा वो पानी हम डालेंगे। इस तरीके से टाइट सा आटा गूंद के तैयार कर लेंगे और इसको 15 से 20 मिनट के लिए ढक के रख देना ताकि अच्छे से फूल जाए। ये देखिए, ठंडियों में मेथी की भाजी, पूड़ी भाजी तो सारी अच्छी आती हैं, बट ठंडियों में इन सबको बनाने की बात ही अलग होती है। पूड़ियों को आपको अपनी पसंद के हिसाब से बेल लेना है, पतला मोटा जैसा भी पसंद हो, जितना पतला बनाओगे उतनी ज़्यादा टेस्टी बनेगी, फूलेगी भी बहुत अच्छे से। तेल लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आटा जब अच्छे से फूल जाता है ना तो एक्स्ट्रा तेल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बहुत प्रेम से पूड़ियों को बेल सकते हो। इस तरीके से आपको बेल के तैयार कर लेना है। फिर कढ़ाई में तेल को करना है गरम और मीडियम टू हाई फ्लेम पर पूड़ियों को सेक लेना है। दो, चार, एक जैसे भी आपसे बने, बहुत अच्छे से फूल जाएँगी, मूव भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरीके से बन करके तैयार हो जाएगी। बहुत अच्छे से फूलेंगी सारी पूड़ियाँ, एकदम परफेक्ट, एकदम सॉफ्ट, जैसे खाने का मन होगा ना वैसे बन के तैयार होंगी, इतनी बढ़िया बनती हैं। मतलब अब आप कभी डंठल वेस्ट नहीं करोगे। वेस्ट तो वैसे भी नहीं करते, गाय को ही डालते हैं, गाय खा लेती हैं, बट फिर भी वो हम यूज़ कर सकते हैं। जैसे हरे धनिया का डंठल हम यूज़ करते ही हैं, तो वैसे ही हम मेथी की भाजी का डंठल भी यूज़ कर सकते हैं। पालक की भाजी से भी ऐसे ही बना सकते हैं पूड़ियाँ। जैसे भाजी बना लो, डंठल बची तो उसकी पूड़ियाँ सेक लो। इस तरीके से एकदम सॉफ्ट और बाहर से कड़क बढ़िया पूड़ी बन के तैयार हो जाएँगी। फिर सलाद में मूली ले लेना और यहाँ भाजी भी हमारी रेडी हो गई है, तो थाली हमारी रेडी है। मैं तो चली खाने। वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट करके भी बताना, ट्राई ज़रूर करना, आप बहुत अच्छा बना लोगे अगर एक बार ट्राई करोगे तो। बाकी thank you so much everyone इतना सारा प्यार सपोर्ट देने के लिए।